अब तक हम लोगों ने वार्ट का एक सेक्शन के बारे में स्टार्ट करा और तीसरा सेक्शन जो आज हम लोग कर रहे हैं वो है इंटरनेशनल एन नेशनल सम्मिट तो इसके बारे में कहां पर हुआ कब हुआ क्या थीम्स थे उससे रिलेटड कोस्टन्स एक्शाम में रहते हैं तो सबसे पहला जो हम लोग आज ले रहे हैं वो है कंवेंशन और कंजर्वेशन आफ माइग्रेटरी एस्पिसिस और वाइल्ड एनिमल तो कंवेंशन है किस्चिस के उपर तो जो माइग्रेटरी हैं यानि जो अपने क्लाइमेट के हिसाब से रिक्वार्मेंट के हिसाब से एक जगह से दूसरे जगह जाते रहते हैं उनसे रिलेटड जो वर्ल्ड लीडर्स हैं जो डिफेंट डिफेंट कंट्रीज के लोग हैं वो सारे मिटिंग करते हैं और उससे रिलेटड चीजों के उपर पूरी दुनिया का ध्यान दिलवाते हैं तो तेरावा एडिशन था ये जिसको होईस्ट किया गया किसके दौरा इंडिया के दौरा तो ये चीज़े ध्यान रखेंगे कहां पर हुआ दूसरी चीज़ ध्यान रखनी है कब हुआ तो 17 फेब्रारी से लेकर के 22 फेब्रार 2020 कहां पर हुआ तो गौंधी नगर गुजराथ ये तीन चीज़े ध्यान में रखनी है 13 फेब्राइशन था किसने होस्ट किया इंडिया में कहां पर हुआ तो गौंदी नगर गुजरात में और थीम रखा गया migratory species connect the planet and we welcome them home ये जो है इस convention का theme था कि जो migratory species हैं वो पूरे planet को connect करते हैं और हम लोग उनका welcome करें और कोलम एक art form है जिससे इसकी logo जो थी inspired थी किसने inaugurate किया है इस convention को तो मुदी जी ने नरेंदर मुदी जी हमारे prime minister और इसमें कितने लोगों ने participate किया तो 130 countries के representatives थे, कुछ परियावरन के conservationist थे बहुत सारे international NGO के लोग थे और सब लोगों ने मिल करके इसमें species को protect करने की बात कही हैं अब यहाँ पे जो CMS है आपके पस यह basically किस चीज़ के लिए होता है तो conventions हैं आपके पास migratory species के लिए जो United Nation Environment Program का एक Environment Treaty है जिसको United Nation ने जो है launch किया था किस लिए तो migratory species को conserve करने के लिए और भारत इसका member cup बना है तो 1983 के अंदर तो यह पहली समिट जो अपने को याद करनी है दूसरी है आपके पस IFAD यानि के International Fund for Agricultural Development यह भी important है आपके पस IFAD तो अगर exam में questions full form के उपर भी रहे तो अपने को ध्यान रखना है IFAD होता क्या है तो it is just the International Fund for Agricultural Development और इसकी 43rd session जो है आपकी हुई है governing council की 11 से 12 February 2020 कहां पर तो Rome में तो यह चीज अपने को याद रखनी है February में IFAD के governing councils के meeting कहां पर organize हुई है तो that is in the room और इसका investment इसका theme क्या है तो investing in sustainable food system to end the hunger कि जो आपकी hunger है भूख है पूरी दुनिया में बहुत ही बड़ा एक problem है hungry की hunger की कि जो है कि लोगों को proper amount में खाना नहीं मिल पाता है तो पूरी दुनिया को 2030 तक 2030 तक हम लोगों को क्या करना है hunger को खतम करना है अब अगर हम थोड़ा बहुत IFAD के बारे में बात कर लें International Fund for Agriculture Development की तो इसकी establishment हुई थी 1974 के अंदर World Food Conference में और basically यह जो है International Financial Institutions है और United Nations Agency जो based है आपकी Rome में उसका एक हिस्सा है जिसके अंदर जो है किस तरीके से fund का जो है योडिलाइज किया जाएगा Agricultural Development के लिए तो उसके लिए meetings की जाती है time to time Third Summit जिसकी बात हम लोग करने वाले हैं वो है आपका Global Conference on Road Safety तो अगर exam में question पूछा जाए कि जो Global Conference है Road Safety की ठीक है भारत के तरफ से वहाँ पर कौन गये थे representative के रूप में तो नितिन गड़करी जी और कहां पर हुआ है ये तो Stockholm Sweden के अंदर अब ये किस के साथ collaborated है तो कहता है कि ये जो Conjurvish Conference on Road Safety है उसमें World Bank World Health Organization ठीक है ये सारी चीज़े participate करती है और इनका main purpose है कि किस तरीके से road accidents को कम किया जाए इससे पहले तूसरी बार ब्राजील में हुए थी ये third edition जो था वो Stockholm Sweden के अंदर हुआ था इसके बाद है National Conference on प्रधान मंतरी फसल बीमा योजना तो ये Central Government की scheme है प्रधान मंतरी फसल बीमा योजना और इसकी conferences होती है तो पहली conferences लखनों में हुए थी फिर दूसरी बैंगलाओर के अंदर तीसरी गवार्टी के अंदर और हाल फिलाल fourth conference हुआ है 17th of February को उदैपुर राजस्थान में और जो secretary है संजय एक्रवाल जी उन्होंने ही इसको जो inaugurate किया है और उन्होंने बताया कि इसमें state government, bank sector, insurance sector किस तरीके से आपस में समन वेयता के साथ coordination के साथ चीजों को implement कर सकती है और ये जो national conference होता है प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना का इसको organize कौन करता है तो ministry of agriculture and the farmer welfare next है international judicial conference ये आपके दिल्ली के अंदर हुआ है 23 February को मोदी जी जो है इसको address किये थे और इसका purpose था judiciary and changing world कि किस तरीके से judiciary के साथ दुनिया भी आपकी change होती जा रही है और इसका theme था gender just world ठीक है कि gender जो है male और female के अंदर जो differentiation की जाती है उसको कम करने का जो है इसके अंदर theme रखा गया था और ये भी बताएगी किस तरीके से supreme court ने military के अंदर sorry defense के अंदर जो है permanent commissions के लिए ladies को women's को allow किया है उसके अलावा कि किस तरीके से हर एक court को information technology artificial intelligence से जोड़ा जाए ये court की विवस्था की जाए ताकि जितने delays होती है या बहुत सारे जो pending चीज़ें पड़ी रहती है courts के अंदर तो उसको जितना जल्दी हो सके खतम किया जाए उसके बाद है icosat international conference on nanoscience and technology ये five to seven mars 2020 कौकाटा के अंदर हुआ है और इसको organize किया गया department of science and technology के द्वारा और इक इसका purpose है कि एक potential platform जो है young researchers और students को देश के अंदर या देश के बाहर जो भी हो उनको एक platform मिले जिसके विज़े से वो nanos technology, biotechnology इन सारी चीज़ों को और ज़्यादा enhance कर सकें इनके applications को और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाया जा सकें इसके बाद एक और summit है international diabetes summit के अंदर हुआ कहां पर organize किया गया तो पूने के अंदर चल्ला राम Diabetic Institute है जिसके चीफ केस्ते डाक्टर माधुरी कानित कर तीन देश की summit थी जिसके अंदर probable solution of diabetes के ऊपर जो है discussions और research papers जो है doctors के द्वारा paste किये गया और उनके ऊपर discussions हुआ लास्ट अपना आज का है Wings India 2020 यह international conference और exhibition होता है किसके उपर तो civil aviation sectors के अंदर 12 से 15 मार्च 2020 यह आपका होता है और गिनाईज हुआ बेगम पिट एरपोर्ट हाइद्रा बाद के अंदर और इसको organize करते हैं ministry of civil aviation and airport authority of India और उसके अलावा इनके साथ collaborated form में होते हैं आपके federation of Indian chambers of commerce and industry फिकी तो Wings India 2020 ध्यान रखेंगे हम लोग तो यह सारे कुछ summits हैं जो आपको याद करने हैं थैंक यू कल के current affairs में हम लोग governments के कुछ apps portal policy और schemes के बारे में पढ़ेंगे थैंक यू आपको बाद के बाद के बारे में पढ़ेंगे थैंक यू